हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम बना रहे हैं सोयाबीन की रेसिपी। रेसिपी बनाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ। तो चलिए बनाते हैं सोयाबीन की इस आसान सी रेसिपी सोया कबाब को। सबसे पहले हमें सोयाबीन को, यहाँ मैंने दो कप सोयाबीन लिया है। सोयाबीन को मैंने दस मिनट गर्म पानी में भिगो कर रख दिया था। फिर उसके बाद हमें इसे दो तीन ठंडे पानी से धोकर इसे मिक्सी के जार में चार हरी मिर्च देकर ग्राइंड कर लिया है। यहाँ मैंने लिया है इसमें डालने के लिए चार पाँच मीडियम साइज़ का बॉयल आलू। अगर आपके पास आलू बॉयल नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। ऐसे आलू डालने से इसका बाइंडिंग अच्छा होता है। तो यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। आलू को हमें अच्छी तरह से मैश कर लेना है, जिसमें कि इसका गुठली एक भी ना रहे। यहाँ मैंने इसमें आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। अगर आप लहसुन अदरक डालना नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद यहाँ मैंने लिया है चार चम्मच बेसन। बेसन डालने के बाद सारे सामग्री को अच्छी तरह से मिला लेना है। इसे हमें लगभग दो मिनट तक इसी तरीके से मिलाते रहना है, जिससे कि आलू और आलू सोयाबीन बेसन अच्छी तरह से मिल जाए। अब हम गैस पर फ्राई पैन को गर्म होने के लिए रख देंगे। फ्राई पैन हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं सरसों का तेल। आप तेल की जगह रिफाइन का भी यूज कर सकते हैं। अब हम लेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल हाथ पर और इन सारे सामग्री में हम थोड़ा सा तेल लगाकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। हाथ को साफ कर लेंगे। इसका छोटा-छोटा लोई लेंगे और इसे हाथ पर थोड़ा सा तेल लगाकर अच्छी तरह से पेड़ा के आकार का इसे शेप देंगे और फ्राई पैन पर लो फ्लेम पर इसे हमें अच्छी तरह से सेक लेना है। यहाँ मैंने इसमें कम तेल का यूज किया है। आप अगर चाहें तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं।
इसे सिकने में लगभग पाँच मिनट का टाइम लगा है। आप इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर ही सेकें, जिससे कि ये अंदर से अच्छी तरह से पक जाए और बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची लगे खाने में। तो यहाँ हमें सात से आठ मिनट का समय लगा है दोनों साइड से। हमारा कबाब सिक कर तैयार हो गया है। तो इसे आप अगर घर में कोई मेहमान आ जाएं तो यह झटपट रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। बच्चों के लिए भी यह बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो प्लीज़ आप इस रेसिपी को हमारी वीडियो देखकर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।